नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है ds4news में। अभी हाल ही में एक खबर चल रही है जो कि सोशल media पर हैशटैग और बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे ट्रेंड कर रहा है कि जो हमारी रेसलर है, भारत की जो रेसलर है babita phogat, उसको लेकर के कि उनका अकाउंट जो ट्विटर अकाउंट है वो सस्पेंड कर दिया जाए। दरअसल मामला ये है कि तबलीगी जमात को लेकर के हाल ही में उन्होंने ट्वीट किया था और कहा था कि तबलीगी जमात को लेकर के जो देश में भयावह स्थिति आई है इसके जिम्मेदारी ये जमात वाले हैं। तो इस ट्विटर को लेकर के काफ़ी सारे यूजर्स ने ये Troll कर दिया है कि कंगना रनौत की जो सिस्टर है उनकी तरह ही इनका अकाउंट भी सस्पेंड कर देना चाहिए। और काफ़ी सारे लोग ऐसे भी हैं जो babita phogat के सपोर्ट में आए हैं, कुछ लोग वही हैं जो उनके खिलाफ में, अगेंस्ट में खड़े हुए हैं। तो दरअसल ये मामला है, हम आपको बता दें, जमातियों को लेकर के है। जिस तरीके से कोरोना वायरस का जो संक्रमण बढ़ता हुआ नजर आ रहा है उसको लेकर के हाल ही में babita phogat ने एक ट्वीट किया था। अब आज के दिनों में babita phogat ने एक वीडियो जारी किया है और वीडियो के दौरान उन्होंने ये कहा है कि मैं डरने वाली नहीं हूं, मैं कोई जायरा वसीम नहीं हूं जो डर करके मैं घर पे बैठ जाऊंगी। और उन्होंने इस वीडियो में ये कहा है, कान खोल करके सुन लो, मैं आगे भी ऐसे ही लड़ती रहूंगी और अपने देश के लिए ऐसे ही सच बोलती रहूंगी और मैं कभी भी आ, मैं झूठ का साथ नहीं देती, हमेशा मैं सच का साथ देती हूँ। ऐसा करके उन्होंने एक वीडियो जारी किया है और उन्होंने ये बोला है कि जिस तरीके से लोग मुझे धमकी दे रहे हैं, डराने की कोशिश कर रहे हैं, मैं जायरा वसीम नहीं हूँ जो मैं डर करके घर पे बैठ जाऊंगी। दरअसल क्या है पूरा मामला, आइए जानते हैं। और साथ में ही आ, ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि babita phogat के ट्वीट को लेकर के swara bhasker ने भी इस पे तंज कसा है और क्या कहा है ये भी हम आपको बताएंगे। और साथ ही में कितने बड़े नेता हैं, बहुत से ऐसे रेसलर्स हैं, बहुत से ऐसे टीम प्लेयर्स हैं जिन्होंने babita phogat का सपोर्ट किया है, बहुत से ऐसे पत्रकार हैं जिन्होंने उसका सपोर्ट किया है और काफ़ी सारे एक्टर ऐसे भी हैं जिन्होंने उनका समर्थन नहीं किया है। तो जानते हैं पूरा खबर क्या है। कोरोना वायरस को लेकर के पिछले दिनों जमातियों पर किए गए विवादित ट्वीट के बाद babita phogat पर पुलिस केस दर्ज हो चुका है। पहलवानी छोड़कर राजनीति मैदान पर किस्मत आजमा चुकी भाजपा नेता के खिलाफ महाराष्ट्र में शिकायत दर्ज कराई गई है। कंगना रनौत की बहन रंगोली की तरह उनका ट्विटर अकाउंट भी सस्पेंड करने की मांग यूजर्स कर रहे हैं। इस बीच babita phogat ने एक वीडियो जारी कर कहा है कि अब भी ट्वीट में कहीं भी अपनी बात पर कायम रहूंगी। बबीता ने वीडियो में कहा है कि कुछ लोग सोशल media पर गलत गलत मैसेज करने लगे हैं, गालियां देने और फोन करके धमकियां देने लगे हैं। मैं उनसे कहना चाहूंगी कि मैं अपने ट्विटर पर कायम हूं। जिन्हें सच सुनने में समस्या है वो अपने आप में सुधार लाकर सच सुनने की आदत डाल लें। babita phogat ने वीडियो में कहा है कि जो लोग धमकी दे रहे हैं वो लोग से कह रही हूं कि कान खोल कर सुन लो, दिमाग में बैठा लो, मैं कोई जायरा वसीम नहीं हूं जो तुम्हारी धमकियों से सुनकर डर जाऊंगी और घर बैठ जाऊंगी। मैं babita phogat हूं, देश के लिए लड़ी हूं और ऐसे ही लड़ती रहूंगी। उन्होंने ये भी कहा है कि मैंने कुछ ट्वीट में गलत नहीं कहा है, नहीं कुछ लिखा है, उस ट्वीट पर भी मैं अभी भी कायम हूं। मैंने उन लोगों के खिलाफ और उन लोगों के बारे में लिखा है जिन्होंने कोरोना संक्रमण को फैलाया है। क्या तबलीगी जमात के लोगों ने कोरोना संक्रमण को नहीं फैलाया? क्या वे नंबर एक पर नहीं बने हुए हैं? तबलीगी जमात के लोगों ने हिंदुस्तान में कोरोना नहीं फैलाया होता तो लॉकडाउन कब का खुल चुका होता और कोरोना हार गया होता। मैंने धर्म, समुदाय या किसी जाति के बारे में नहीं लिखा, मैंने उस लोगों के बारे में लिखा है जिन्होंने कोरोना फैलाया है। हरियाणा के भाजपा के टिकट पर दादरी सीट से विधानसभा चुनाव हार चुकी 2014 कॉमनवेल्थ गेम्स की गोल्ड मेडलिस्ट बबीता का मानना है कि देश में 3 मई तक लॉकडाउन बढ़ाने की जिम्मेदारी जमातियों की है, जिसकी वजह से लॉकडाउन बढ़ाया जा रहा है। 15 अप्रैल को 30 वर्षीय अर्जुन अवार्डी महिला पहलवान ने ट्वीट किया है कि कोरोना वायरस भारत में दूसरे नंबर की सबसे बड़ी समस्या बन चुका है, क्योंकि जो जमाती हैं वो लगातार पहले नंबर पे बने हुए हैं। ऐसे लिखने के बाद कई लोग इनका विरोध भी जता रहे हैं। दरअसल जो आपके स्क्रीन पर ये जो ट्वीट दिख रहा होगा ये babita phogat की है और उन्होंने ये लिखा है कि कोरोना वायरस भारत के दूसरे नंबर की सबसे बड़ी समस्या है, जाहिल जमाती अभी भी पहले नंबर पर बना हुआ है। जिसके बाद से यूजर्स ने काफी सारा Troll करना शुरू कर दिया। उसके बाद बबीता ने एक अपने ट्वीट पे बॉलीवुड अदाकारा कंगना रनौत की बहन और उनकी मैनेजर रंगोली चंदेल को भी समर्थन किया, जिनके बाद अकाउंट ट्विटर सस्पेंड कर दिया गया था। जैसे कि आप सभी जानते, कुछ दिन पहले की बात है, रंगोली ने भी जमातियों के बारे में विवादित लिखा था। इससे पहले भी उन्होंने एक ट्वीट किया था कि जिस पर विवादित बयान होने लगा था, जिसके बाद से उन्होंने ये ट्वीट को डिलीट कर दिया था। babita phogat के जो अभी ये जो चल रहा है उसको लेकर के अभी SwaraBhasker ने भी इस पे तंज कसा है और उन्होंने ये कहा है कि मैं आपकी तो लगातार हमेशा सही फैन रही हूं, लेकिन एक बार ये डेटा भी एनालाइज करके आप देख लीजिए। कहा क्या है आइए जानते हैं। इसको लेकर के अब इस पर एक्टर SwaraBhasker का भी रिएक्शन आया है। एक्टर SwaraBhasker ने रेसलर babita phogat के वीडियो पर ट्वीट करके कहा है कि इस ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि बबीता जी यह आंकड़े भी देख लीजिए, क्या इन लाखों भक्तगण के कोरोना टेस्ट हुए हैं, कृपया इस पर भी टिप्पणी दें। और तबलीगी जमात को प्रोग्राम को दिल्ली पुलिस के परमिशन क्यों दी, यह सवाल भी उठाए। बाकी आपके फैन तो हम हैं ही। तो जैसे कि आपने ट्विटर अकाउंट जो babita phogat का देखा एक तरफ से, और एक तरफ से देखिए SwaraBhasker ने जो ट्विटर अकाउंट से जो ट्वीट किया है फोगाट के वीडियो के लेकर के आपको डिस्प्ले स्क्रीन पे ये दिख रहा होगा। और साथ ही साथ में ये भी बताया जा रहा है कि इसको लेकर के काफ़ी सारे जो रेसलर्स जो हैं, जो देश के लिए लगातार लड़ते रहे, उन्होंने भी समर्थन किया है babita phogat का। और काफ़ी सारे पत्रकार हैं, काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल्स हैं जिन्होंने समर्थन किया है babita phogat के इस ट्विटर अकाउंट का। और उन्होंने काफ़ी लोगों ने ये भी कहा है कि वाकई में धाकड़ छोरी हो और तुम ऐसे ही लड़ते रहो, हम तुम्हारे साथ हैं। आइए जानते हैं विस्तारित तरीके से कि किसने क्या-क्या कहा है। अभी आप लोग देख रहे होंगे डिस्प्ले स्क्रीन पे दीपक चौरसिया, यानी कि साफ और बेबाक राय है babita phogat की। हमने तो नेश-, न्यूज़ नेशन टीवी चैनल पर मुहिम चला रखी है कि कोरोना फैलाने और देश को संकट में डालने वाले मौलाना साद पर एनएसए लगे। और वहीं साथ में, अ, दूसरी ट्वीट अगर देखें तो विरोध करते हुए एजाज खान ने कहा है कि जिस छोरी को खान ने इज्जत दिलाई, खान ने मशहूर किया, खान ने पैसा दिया, आज उन्हीं खान से नफरत। babita phogat तू खुद समाज के लिए हानिकारक है, तू खुद अमन चैन के लिए हानिकारक है, तू खुद देश के लिए हानिकारक है, शर्म मगर तुझे आती नहीं, ऐसे संधियां मौका परस्त कहा जाता है। हैशटैग सस्पेंड babita phogat। और, अ, उसके बाद ये तीसरा है, हम दिखाते हैं रूबिका लियाकत जी, उसके उन्होंने ये कहा है कि बबीता ये लोग आपके नाखून बराबर भी नहीं हैं, जो काम और नाम आपके आपने देश के लिए कमाया है इसका इल्म नहीं है इन ट्रोल्स को। आज भी आपके स्टैंड के बाद एक बात साफ है, छोरी धाकड़ है। इसके बाद से देखा जाता रोहित सरदाना ने इस पर ट्वीट कहा है, असली दंगल गर्ल babita phogat ने वीडियो मैसेज में तबलीगी जमात पर उनके ट्वीट से मचे हंगामे के बाद जवाब दिया है। उसके बाद से ये ट्वीट, अ, सामने आता है अमीश देवगन का कि यह कट्टरपंथियों को धाकड़ जवाब मिला है। उसके बाद से एक ये ट्वीट सामने आता है कैलाश विजयवर्गीय जी का आता है कि फूल नहीं चिंगारी है, ये भारत की नारी है। तबलीगी जमात के बारे में सच बोलने पर कुछ लोग महिला पहलवान babita phogat को फोन पर धमकियां दे रहे थे। वाला ने जैसे को तैसा जवाब दिया, देश बबीता के साथ है, हमें गर्व है कि अपनी बेटी और उसके साहस पर। तो आपने देखा कि कितने लोगों ने इनका समर्थन किया है, कितने लोग इसके, अ, विरुद्ध में खड़े हुए हैं। अभी बहुत सारे ऐसे ट्वीट्स हैं, मैं, अ, ज-, ज़्यादा नहीं दिखा सकता क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। मेरा सवाल ये रहेगा कि आपको कैसा लगा babita phogat का जो वीडियो जारी किया उन्होंने, और आपकी क्या राय है इसको लेकर के, क्या कहना चाहिए था ऐसा, क्या नहीं कहना चाहिए था तबलीगी जमात को लेकर के, चाहे देश को लेकर के, कितना आप सही मानते हैं? आप लोग कमेंट में जा करके जरूर बताइएगा, हमें भी इंतजार रहेगा। जुड़े रहेगा हमारे साथ, देखते रहिएगा ds4news। धन्यवाद।